हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ यूपी बिहार की फेमस thekua रेसिपी। और इस ठेकुआ को छठ पूजा के पावन अवसर पे प्रसाद के रूप में बनाया जाता है और इसे सभी अपने अपने तरीकों से बनाते हैं। मैं अपने घर में कैसे इस ठेकुआ को बनाती हूँ उसी का रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए इसके लिए सबसे पहले एक बड़ा सा गमला ले लिए हैं। अब इसमें हम लेंगे दो कप गेहूं का आटा। वैसे तो ठेकुआ बनाने के लिए मोटा वाला आटा आता है, लेकिन आपके पास अगर ना हो तो इस आटा से भी हो जाएगा। तो इसके अलावा हम लेंगे एक कप मैदा। मैं यहाँ पे आटा मैदा दोनों मिला के बनाने वाली हूँ। और साथ में लेंगे एक कप सूजी। इससे ये ठेकुआ बहुत ही क्रिस्पी बनने वाला है। अब ठेकुआ में टेस्ट और फ्लेवर लाने के लिए ऐड करेंगे दो चम्मच सौंफ। सौंफ से इसका जो टेस्ट और फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आने वाला है। इसके अलावा हम लेंगे डेढ़ स्पून इलायची का पाउडर। तो यहाँ पे इलायची को हल्का सा रोस्ट करके पाउडर बना ली हूँ। अब इसे एक बार हम थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। तो हाथों के मदद से आप इसे मिक्स कर लें। इसके बाद हम ठेकुआ में लगाएंगे मोयन। तो मोयन के लिए घी यूज़ कर रहे हैं। घी से इसका फ्लेवर और टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आने वाला है। तो यहाँ पे तीन चम्मच हम घी यूज़ किए हैं। इसके अलावा अगर हमें लगेगा कि और थोड़ा सा चाहिए तो बाद में हम ऐड कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे इस तरह से आटा जब ब्रेड क्रम्स जैसा दिखने लगे और ये आटा मुट्ठी में इस तरह से बॉल हो जाए तो सोचिए कि हमारा मोयन अच्छी तरह से लग गया है। अब इसमें चाहिए मिठास। तो मिठास के लिए हम ऐड करेंगे एक कप चीनी। इसके अलावा आप चाहे तो गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन चीनी से इसका टेस्ट बढ़िया आता है तो इसलिए मैं यहाँ पे चीनी का यूज़ कर रही हूँ। और ठेकुआ में चीनी ठीक से हुआ है कि नहीं ये जानने के लिए इस तरह से मुट्ठी में आप आटे को ले और जब देखेंगे कि चीनी इस तरह से आटे के ऊपर दिख रहा है तो समझिएगा कि चीनी एकदम परफेक्ट हुआ है। वैसे तो मेन जो प्रसाद का ठेकुआ होता है वो आटा और गुड़ से ही बनता है, लेकिन मैं आज ठेकुआ को आटा, मैदा, सूजी और चीनी से बना रही हूँ। तो चलिए सारे इंग्रेडिएंट्स में आटा बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब जितना हमें ठेकुआ को छानना है उतना ही हम इस तरह से भाग कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके पानी का छींटा दे के हम हल्का सा डो रेडी कर लेंगे। ये जैसे आटा हम लोग सानते हैं उस तरह से डो नहीं रेडी करना है, बस पानी का छींटा देके इस तरह से देखेंगे कि बॉल जैसा बन रहा है, तभी एक एक करके सारे लोइये को हम रेडी कर लेंगे। एक ही बार में पानी ऐड करके अगर हम सारे आटे को सान देंगे तो चीनी मेल्ट हो जाएगा और ये खाने में अच्छा नहीं लगेगा, क्रिस्पी भी नहीं बनेगा। तो जितना आप एक बार में ठेकुआ को छानेंगे उतना ही ठेकुआ रेडी करके इसे छान ले।
तो चलिए यहाँ पे कुछ ठेकुआ को हम रेडी कर लेंगे। जितना हम छानेंगे बस उसी हिसाब से पहले रेडी करेंगे। तो यहाँ पे ठेकुआ बनाने के लिए हम एक छाछ का यूज़ कर रहे हैं। मेरे पास एक ही छाछ है तो उससे भी कोई दिक्कत नहीं है। मैं इसी छाछ से अलग अलग डिजाइन आपको दिखाने वाली हूँ। तो एक लोइया लेके उंगली का ये पोर्शन से आप इस छाछ के ऊपर प्रेस कर दे। तो यहाँ पे देखिए कितना अच्छा से डिजाइन बन गया है। छाछ से बहुत ही आसानी से ठेकुआ बन के रेडी हो जाएगा। और हाँ, यहाँ पे साइड पे आप क्रैक देख रहे हैं, इससे घबराने की कोई बात नहीं। इससे ये जो ठेकुआ है बहुत ही क्रिस्पी बनने वाला है। तो देखिए इस तरह से छाछ के मदद से हम सारे ठेकुआ को रेडी कर लिए हैं। लेकिन हाँ, सभी के पास तो छाछ नहीं होता है, तो बिना छाछ का भी मैं ठेकुआ बना के आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पे छाछ दे के भी एक साइड तो प्लेन ही हो रहा है, तो एक साइड हम क्या करेंगे, इस तरह से स्पून की मदद से हम डिजाइन बना लेंगे। तो देखिए स्पून की मदद से एकदम एक जैसा डिजाइन बन के रेडी हो जा रहा है और आपका मन जैसा चाहे वैसे आप डिजाइन दे सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और इसके अलावा बिना डिजाइन का भी ठेकुआ खराब नहीं लगता है, जैसा टेस्ट है वैसा ही लगता है। तो देखिए डिजाइन देने से थोड़ा सा सुंदर लगता है, तो डिजाइन अगर ना दे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से डिजाइन दे के आप बना ले। तो अब बिना छाछ का एक ठेकुआ बना के मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। तो इस तरह से एक लुई लेके इस हाथों के पोर्शन में आप प्रेशर दे, इससे प्रेशर देंगे तो ये जो ठेकुआ है चारों तरफ एक जैसा ही बन जाएगा, कभी पतला कहीं मोटा नहीं होगा। तो देखिए स्पून की मदद से इस तरह से आप इसे सेव कर सकते हैं। तो और एक बना के दिखा देते हैं। तो इस तरह से एक स्पून ले, स्पून का जो पीछे का हिस्सा है उस तरह से इसे डिजाइन बना ले। तो चलिए मेरा जो सारा ठेकुआ हम बना के रखे थे वो छाछ में और बिना छाछ में डिजाइन दे के बन के रेडी हो गया है। अब इसे है छानने की बारी। तो यहाँ पे तेल को हम गरम कर लिए हैं। ये तेल गरम हुआ है कि नहीं तो इसे देखने के लिए एक छोटा सा आटा का टुकड़ा हम इसमें दे दिए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं तेल गरम हो गया है। अब एक एक करके सारे ठेकुआ को हम इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पे छानने के लिए रिफाइंड ऑयल हम लिए हैं। रिफाइंड ऑयल को अच्छी तरह से हम गरम कर लिए हैं। उसके बाद गैस का फ्लेम लो टू मीडियम में रख के सारे ठेकुआ को हम इसमें फ्राई कर रहे हैं। और ये जो ठेकुआ है इसे हमें बहुत ही अच्छी तरह से डीप फ्राई कर लेना है। और हाँ, पहले ही गैस का फ्लेम हाई ना करें, नहीं तो ये ठेकुआ ऊपर से जल जाएगा और नीचे में कच्चा रह जाएगा।
तो जब भी आप इसे छाने, तेल को अच्छी तरह से गर्म कर ले, उसके बाद फ्लेम को लो करके सारे ठेकुआ को इसमें ऐड करके पहले लो फ्लेम में छान ले। उसके बाद जब इसमें हल्का सा कलर चेंज हो जाए, ये जो ठेकुआ है हल्का सा इसका जो ब्राउन कलर है वो आ जाए, तब गैस का फ्लेम हाई में रख के दोनों साइड से ठेकुआ को अच्छी तरह से छान ले। और बस जब इसका कलर अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इसे निकाल के सर्व कर ले। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं हमारा जो ठेकुआ है बहुत ही अच्छी तरह से कलर आ गया है और क्रिस्पी भी हो गया है। तो चलिए इसे हम निकाल लेते हैं। फ्रेंड, इसके अलावा भी और भी बहुत सारा ठेकुआ की रेसिपी मैं अपने चैनल में शेयर कर चुकी हूँ। आप लोग इस वीडियो के एंड में आप उसे चेक कर सकते हैं। आई बटन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसे ऐड कर दूंगी। तो लीजिए हमारा ठेकुआ रेडी टू सर्व। आप देख रहे हैं इस तरह से बनाने से ये जो चीनी है हमारा मेल्ट नहीं हुआ है, चीनी दिख रहा है। तो आप लोग भी इस तरह से खस्ता ठेकुआ बना के एक बार घर पे जरूर ट्राई करें। आशा करती हूँ पसंद आएगा। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाए। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। और हाँ, हमारे परिवार की तरफ से आप सभी को छठ पूजा के हार्दिक शुभकामनाएं। Thank you.